नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहित है, मैं निर्मल चाया का रहने वाला हूं B8 में मैं चोटी सी ये बात बताना चाहता था कि पिछले कुछ दिनों से मैं किड्नी के स्टोन होने से बहुत ही परिशान था इसकारण मेरको बड़ा ही एकदम से तेज पेन होना शुरू हो जाता था अभी कली की बात है कि पूरी राद मैं सुओन ही पाया और पेन इतना ज्यादा था कि मैं अब घरवालों को बोल रहा था कि मुझे आप अभी होस्पिटल ले चलो हाला कि रात भर मैंने जैसे तैसे कर लेकिन सुबह होते ही हम होस्पिटल जाने लगे तब ही हमारे सामने राजुसर रहते हैं जो कि अभी कुछ दो मेने पहले यहां पे शिफ्ट होए थे तो उन्होंने जब देखा कि मैं इतना पेन में हूँ उन्होंने मुझे बोला कि आप मेरे कहने पर होस्पिटल मच जाओगा आप उस डाइट से अच्छे से क्योर हो जाओगे एक बर सुनकर के लगा कि ऐसी कैसी पोसिबल है फिर मैंने उनकी बात मान ली उन्होंने मुझे इंसिस्ट किया मैंने उनकी बात मानी और मैंने उनकी डाइट फॉलो की 12 गंटे तक और उस डाइट से आप के कहने पे वो डाइट फॉलो की है मैं तहज उसे उनका शुक्रिया करना चाहता हूं कि उन्होंने मुझे ये डाइट का गाइड किया जिससे मेरे को पेन में अभी रिलीज है मेरा नाम साक्षी है मैं निर्मल शाया टावर बेट में रहती हूं मुझे राजु जी के अबारे सब्सक्राइब करना चाहूंगी कि राजु जी की नौलिज का जुरूर सब फैदा उठाएं और एकदम डिजीस फ्री लाइट अब हमारा वेट साथ कीजी कम हो गया है और पहले बेडमिंटन खिलता नहीं था थोड़ा सहवी होने करन अब सब्सक्राइब करता है और आप लोग भी अगर अपना वेट कम करना है तो राजु जी सला लेगा उसकी डाइट फोलोगर बिल्कुल हंडर्ड परचंट आपकोरा मिलेगा नमस्कार मेरा नाम सर मिश्था है मैं निर्मल शाय में भी एट में रहती हूं मैंने राजु सहर से मुझे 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 मुझ हो रहे हैं कि अब मेरा स्टमक डेली क्लीन हो रहा है विदाउट एनी एफ़र्स थैंक्यू सो मच राजु सर पॉर इस गाइडेंस पॉर इस चाय में रहती हूं एटू पीएच फोर में और राजु जी को मैंने बुलाया उसकी डाइट मैं फोलो कर रही हूं और मैं पीजी आ है तो मैंने 22-24 दिन हो गए हाज मैंने एक भी दवाई नहीं ली है उससे मैं ठीक हूं मैं बैड्मिंटन भी खेलती हूं और मैं बहुत खुश हूं मैं चाहती हूं कोई भी आदमी बिमार नहीं होए इस डाइट सब फोलो करे और राजु जी से कॉंटेक्ट करें में नाम मैं निर्मल चाया टावर बी एट में रहता हूं अभी थोड़ी दिन पहले मेरी मदर इनलाओ को शुगर डियागनोज वा था एंड डॉक्टर्स ने उनको इंसुलेन एडवाईस किया था और थोड़ी दिन पहले ही हमें राजु जी के बारे में पता चला हमने इंसे इंसे पहले दोक्टर्स ने वीक तो 10 देज का कोश दिया था वो 4 देज में ही चूट गई है वो डाइट फ़लो करके तो भी लग्की आज निर्मल चाया रजिएंस्टर्स ने मिस्टर राजु जाओधरी इन आशुएटी दिस्कूस तो इम दिस्कूस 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 दिस पहलो इस डाइट. कि डाइट religiously follow करी है इसमें कोई शक्त नहीं है वीज दिन से मैं इनकी डाइट फॉलो कर रही हूँ मेरे पैरों की swelling बिल्कुल खतम हो गई है I've lost 4kg weight in 20 days which is really good for me जबकि नदर नहीं आता है पर को आए वेंग स्केल पर खड़े होके पता लगता है और मैंने asthmatic फ़ली चो मेरी रात की medicine में खाते थी वो मेरे को हफ़ता दस से हो गया चोड़तीया क्योंकि मुझे अब जैसे मैं सुबह उपते ही मेरे को problem शुरू हो जाती थी कि मेरे कले में every मतलब इस सालों से हो रहा था उपते ही में brush करने जाती थी तो मेरे मुकेस मेरे गले में फसावता था और ब्रश करती थी और निकलता था बाहर जब तक वामेट या वो सब नहीं हो जाता था था तक वो में को comfortable नहीं फील करती थी बट अब मैं from last 10 days में बिल्कुल कोई problem नहीं है मेरे वो itching और वो सब खतम हो गया थांक यू राजुजी थांक यू सो मच फूला थांक यू मेरा नाम सर्मिश्था है मैं निर्मल छाय में भी एट में रहती हूं अभी लास्थ जे मुझे अचानक से शिवरीं के साथ ना फीवर चड़ गया फीवर भी ऐसा कि 103 तक मतलब फीवर गया मेरा और दिमाग में च खारा हूं 30 मिनिट में और तक आपको बाहर निर्मल छाय से बाहर नहीं जाना जबकि मेरी आलत बहुत ज्यादा खराब थी नोर्मल अगर करोना का टाइम ना होता तो शायद अप उतनी देर में हम होस्पिटल जा चुके होते पर वही करोना के कारण तो वैसी होस्पिटल जाते तो कुछ ना होते हुए भी करोना डी क्लियर हो जाना था तो इतने में फिर आजू जी आये और मेरा फीवर बढ़ता ही जा रहा था सर में इतना भ्यंकर दर्द और मैं यहीं कह जारी कि मुझे होस्पिटल ले चलो मुझे होस्पिटल ले चलो पर उन्होंने बोला कि कि मेरे अंदर कुछ भी नहीं जा रहा था इतना टेंपरेचर हाई था कि उनकी वाइफ डोली भाबी वो खुद मेरे हस्मेंट सब पूरी बोडी पे बरफ की पतियां कर रहे थे सर पे बरफ की पतियां डोली भाबी ऐलो वेरा लेके आए वो ऐलो वेरा सारे मेरे सर पे सारी बोडी पे अलो वेरा से मसाज कर रहे थे पर मेरा फिर धीरे धीरे मतलब फीवर उतरता फिर दो तिन घंटे बार शीवरिंग के साथ फीवर चड़ जाता तीन दिन ऐसा ही चलता पर इस बीच बहुत बार में ने बोला कि मुझे होस्पिटल ले चलो मेरी मेरी हालत बहुत पर आजो जी ने साफ मना कर दिया कि बाहर बिल्कुल नहीं जाना है हम डाइट से ही सब घर पे ही सब ठीक करेंगे तो इसमें टाइम जरूर लगा हुझे तीन मलब पर हिम्मत बहुत उनकी दोली भावी और आजो वेया दोनों ने इतना सपोर्ट किया ऐसे करोना के टाइम में जब कोई पास भी नहीं लगता ऐसे में उन्होंने मेरी इतनी सेवा की इतना मेरा बुरा हाल था उन्होंने इतना सपोर्ट किया हिम्मत से फिर भी चलो तीन दिन बाद फिर मेरा फीवर बिल्कुल उतर गया सर में भी बिल्कुल फिर दर्द खतम हो गया जबकि वो तीन तीन दिन मैं यही बोल रही थी भया गिसी तरह मेरा सरदर्ड ठीक कर दो, मुझे किसी तरह मुझे ठीक कर दो बहुत ज्यादा बुरी हाल थी पर तीन दिन की डायट से मैं मुझे सच में मतलब घर पे ही अराम आया और मैं यही कहूंगे सबसे कि कोई भी ऐसी एमर्जंसी हो ऐसा एमर्जंसी का टाइम हो तो प्लीज राजुजी को जुरूर कोंटेक्ट कीजी की नौलेज का फायदा उठाइए और घर पे ही ऐसे करोना के टाइम में बिल्कुल बाहर मज जाएए और घर पे ही कोशिश करें क कि डाइट से ही खुद को ठीक रख सकें में फैमली मेंबर्स सब यही सोचते हैं कि काश डोली भावी और राजुबहिया दस-पंद्रा साल पहले मिले होते तो लाइफ ही शायद कुछ और होती और जो वो सेवा एमर्जंसी में वो प्रोवाइड कर रहे हैं तो उसका वो तो